अब्वाद को आपकोmor review में बड़ास है इसम requirementsègorf आपका कोडушки कि दो बहुत ही इंपुटेंट है यह आको पताई हुआ को जाना कि यह बहुत ही इम्मटेन टॉपिक है दोस्तों समझेंगे पहले किस कुछिछ बनते हैं, कौं hold कोंसे कोशन होते हैं. तो coding decoding का, allá कि किसी चीज़ को हम लग दें, उसका किसी प्रकार से लॉजिक लगाग कर, उसको हम decode करें, यानि कि हिसी दूसरी वासन में उसको व्यक्त करें। तो दोस्तो इस प्रकार से जैसे की, कि हम एक चीज लेकर चलते हैं यह से ओंडिंग हमने लेग लिए अब इसको हमने डिकोड किया इस प्रतास तो डी पी इजे ओ एच यानि कि को क्या लेखा जा रहा है डी पी जे ओ एच यह लेखा जा रहा है अब उनसे पूछे कि इस प्रकार से कोशन आपके बनते हैं एक्जाम में तो अब आपको पहले देखना है कि क्या लॉजिक इसना रहा है यह सभी हम जब आप वीडियो पूरा देख लेंगे तो आप इन सभी कोशनों को चुटकी ओना कर लेंगे तो पहले इसके थोड़ा बेसिक पर चलते हैं इसक कराएंगे दोस्तों इसका अंस्तर है अब सभीद है अपने कोशआ डिया जाता है यह जो हमारे तो पहले आपको पता होगा आप सब को याद होंगे एक दम रटे हुए आपको होंगे लेकिन अगर आपको पूछ लिए कि कौन से स्थान जाता है ती का नमबर क्या है तो आप इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे आपको टाइम लगेगे पांट करने में तो यह सब हम आपको इसमें ट्रेंगे बताएंगे किस पर पास से आपको याद रखना है तो A B C D E F G H I J K L M आपको लग लगा हुआ क्या बच्छ वाली चीज़ है लेकिन दोस्तों इसी से पूशन पूश है जाता है तो अब हमारी यह इसका नमबर के हुज़ा एक दो तीन चार्ट पांट शेट साथ आट नोग दस 11 12 13 14 15 16 17 19 20 21 22 23 24 25 26 दोस्तों तोटल हमारी कितने अल्पावेट होगे 26 होगे अब इसका जो नमबर है यह कौन से नमबर पर आता है एक पर क्यों पूश ले 17 है पूश ले 6 नमबर पर दोस्तों इसी प्रकार से अब आपको याद है यह तो आपका इसी के ऊपर कोशन बनेगा है अब एक ची ओर इसमें पूशता दोस्तों एक तो यह होगा है अटा प्लेस में पूंट पूंट पूंश एंट की इससे कोशन पूश आजागा दो तो एदर से चलेंगे हम तो क्या कहेंगे हम लेफ्ट टू राइट लेफ्ट आप यह क्यों हिएंड़ी मा दोस्तों क्या कहेंगे है वाइं से दाएं यह जाने जब भी कभी कूशलें यह बोलें दोस्तों और और तो तो बोलें तो क्या यह यह यहां हमारा राइट टू लेफ्ट यानि कि दोस्तों दाएं से वाएं चलना है अंको तो यह आपको पता चलिए हुआ अब आपने एक शीज देए एक से लेकर देर है और चौदर से लेकर 26 यानि ऊपर टोटल कितने हैं तो दोस्तों ऊपर टोटल कितने 13 इतने अलफबेट है 13 तो नीचे भी कितने होंगे 13 यानि कि आदे आदे लेखे हुगा है तो पहला इनको क्या हो लेगी दोस्तों प्रतम खर्दांस और तुद्यार यानि आदे यह हैं एम तक और उसके बार एन से जैट कर आदे दोस्तों एक एंगे अपोजिट पर करें लाज़ पाले कुन सा जैट तो यह हमारा एदर से बार स्टाट करें तो यह भी पहले कर और नहीं हो जाएगा तो यह आनुकी हम एक यह कह सकते हैं एक आपोजिट क्या हो जाए दोस्तों जैट अब वी का पूजिट फिर वाई ती का पूजिट एक्स इस प्रकास से द चाहिए तो आपके काम में आ सकती हैं तो आप इनको अगर क्रैक्टिस याद करेंगे तो आपको यह ऐसे याद हो जाएंगे फिर भी कभी कभी काम आ जाती है याने कि एक होता है दोस्तो इस बुखों में दीया होता याद था इसे की दस पर यह पंद्रह पर और यह 20 पर और यह 25 अजय को यह जॉत यह तो हम इनके बीच में अंदार बगा सकते हैं यह ऐसे कि हमसे कूछला एंड कौन से इस्थान पर है तो हमारे दुमां आई कि सब्सक्राइब करने हैं तो अब जे से कांट करने हैं यानि कि 10 के 11 यानि 10 से कांट करेंगे तो हमको 13 कांट करने पड़ेंगे के दूर्सक्राइब करने हैं यह सब्सक्राइब करने हैं आप नोट करने हैं इस दोस्तों जाओ आप प्रेक्टिस करेंगे तो आपके बहुत ज्यादा काम है आने यह अब चलते हैं इनके अपोजट देखते हैं दोस्तों और आपको अभी आज परा देए अपके अपनी ट्रेक होती है दोस्तों आपके सी इनको बना सकते हैं जैसे यह एक आपको जाए दोस्तों जैट नहीं कि आजार वहां है अपनी जैट हो यह आपको यार एक से आजा वी वाइड वाइड दोस्तों आपको क्या सिर्ट यह यार करना है तो कुछ भी हो जो क्योंकि इससे कोशन आना ही आना है दोस्तों और सी एक्स क्रेक्स यह पर दीव दूस्तों इसको दास रिया दोजया फिल क्या एगा ई वी एवन एफ यू तो रोस्तों यह आपको बस यार कराने की लिए यह इंपोर्टेंट आपको याद ही करना यह अगर आपको इस पुका से याद हो रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है लेकिन दोस्तों आपको थोड़ा हिंट अब इस टार्टे में आपको इन चीजों की जरूरत पड़ेगी जब आप रेक्टर जालता देंगे आप शीच जाएंगे इन सब ची सब्सक्राइब क्या होता है ती यानिकी जीटी रोड इस पुका से डीटी हो गया आपका फिर एच और एच का पॉजेट एस यह दोस्तों एक दूसरे की अपोजेट है एच का पोजेट एस यानिकी हाई आप आपको समझ में आ राई रहा है अब आई आ आया रोस्तों किसको बोलेंगे एंडिया रेल वें एंडिया रेल लेंगे आ यह यहां गया आ यह जे क्यूँ जोस्तों क्या हुआ है क्यूँ यह यानि इसको अम लेक सकते हैं यंगल क्यों क्यों अभी आप चलते हैं पर के पी है तो तो के बीगा यह लिए यह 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 जो चलता है कि अधिक ने एक पीटर सने स्वेल है क्याप बीग्रस अम्या भूस्ट यह यह वल्शो मेर्ड भूस्तों क्या बीग्रस एल्ऑल्ड क्या अभी यह लव्ड्रस अाच अब्चर्ण क्या लेक बीग्रस आव्रस पित्म्या अन्ल कर दोस्तों में कि दोस्तों इस प्रकार से आप इन सभी को याद कर सकते हैं हो गए आपके टोटल 26 एक दो तीन चार पांट चैसा आठ नहों दस ग्यार बार तेरह मैं और इसक्राइब चल रहे हैं 26 दोस्तों पूरे कर दोर यह ज़रूर करने हैं तो एक बार इनको देखके हम मुलता है वह मत थी तो यह का बोड यह क्या होता है जाना यानि यह श क्या हो जागा यानि सी एकस करेक्स यह ज्यक्त क्रेक्स डिकाप व्यूली से डिक नुक्र और दोस्तो E का आपोजेट V, V का क्या हुजाएग इवन, F का आपोजेट U, U का क्या हुजाएग दोस्तो FUN और G का आपोजेट T यानि GDRO, H का आपोजेट S, High School, और दोस्तो I का आपोजेट R, Indian Railway और दोस्तो J का आपोजेट Q, Jungle Queen, K का आपोजेट P, Kevin Peterson और दोस्तो L का आपोजेट O, यानि के लो, L, O, W, लो, और दोस्तो बचा हमारा क्या आपको आपोजेट N, यान की मैं, तो दोस्तों ये आपको यार्द हो गए, और दोस्तों अपनी नोट उपमे, नोट जरूर करने, और अगर आपको कहीं समझ में नहीं आगा है, तो आप, जरूर करते हैं, हमको बता सकते हैं, और ये वो, शेयर कर दें, अपने सभी दोस्तों है, और आपने फिल नहीं किया, तो फिल कर दें, क्योंकि प्रवाद में साइड भी विजिन पूल सकती है, तो इस वाजय से, क्योंकि फॉन इसमें जादर बार जाएगा दोस्तों, तो प्रतार आप िहुल्रे लेक्षे का पता है जैसे लिखा सिरलख को लिखां रहा हुं विम नहां है एंडिया कि यह र्टा dare रिखा रहा लहां है किया राया कि इसे नूब एक चार चार नो इस पर पास से अब आपसे पूछ ले कि नैपाल को क्या लिखा जागा यह आपको बता नहीं दो तो अब आप इसमें एक चीज देखेंगे इस जो यह बहड़ एक इसको इन नमबर से देखेंगे क्या इसमें लोजिक लग रहा है किस परकास से इसको यह भी कि दोस्तों कर दिया और लोजिक कि काए लिखेंगे तो हमको एक चीज पता चली क्या कि यह जो लिखे हैं उन्हें दोस्तों यह जो नंबर किस प्रकासर रिखोड़ किया गया है जो इनके प्लेश वेल्डियू हैं जिस सिस्थान पर यह आती है अलफावेट में दोस्तों उसी को लिख दिया गया है तो अब नेपाल का देखें तो कौन से नंबर पर होता है चोड़े पर इस प्रकास से आपको यह नंबर के याद होने चाहिए तो इसका नेपाल का तो कुशन किस प्रकास पूछाएगा यदि इंदिया को यह किसी कूर्ट वासा में नौ एक चार्चा नौ एक लिखा जाता है तो उसी मुण वासा में नेपाल को किस प्रकार से लिखा जाएगा तो यह आपको लेखते ना है अब एक दू कोशन और देखते हैं अब अच्छे अच्छे कोशन दोस्तों हम देते हैं तो आपको देवना मनी को क्या लेखा जाएगा दोस्तों एक तीन, एक पांच, एक चार, जीरो, पांच और दोस्तों यह लेखा जाएगा अब दोस्तों आपसे कूछें पूछें पॉब्लिक को क्या लेखा जाएगा जा दोस्तों मनी को एक पांच चार जीरो पांच दो पांच लिखा जा रहा है तो पॉब्लिक को क्या लिखा जाएगा तो तो आप इसको बना सकते हैं यानि आपको एक सीज दीख रही होगी एम को सबसे पहले दोस्तों और आप question solve रहना दो उनके जो प्लेस वैल्यू है उनको पहले देखना है बस तो प्रेफर ऐस किसको देखी है उस्तों place value तो एन कौने नमर को होता है 13 कौह दोस्तों कौन से कौन से होता है 15 है तो तो हम देखे कि तीरा यहां तक मेंने 15 यह मेंने रहा है जो में वह है तो अब लेकिन यहां पर सब के दो दो हमके लिए रहे हैं तो इक हमने क्या लेखा है दोस्तों जीरो पांच दिया हुआ है बाई का 25 तो यानि कि जो सिंगर प्लेस पर आता है उसको दोस्तों हमको जीरो के साथ लेकर चलना हुआ उसको पर हमको पिंगेश्टीं और सब्सक्राश़् ज़िए बने क्सक्राश्टीं क्या फैर्न पर एंवाड़ो क्रेंश्टीं साथो तो तो क्या आपने लेखा इस परकार से एक छे दो एक जीरो दो एक दो जीरो नौ जीरो थी तो पॉब्लिक का ये डिकॉर्ड हो जाएगा तो यह आपका आंसर को प्रूल करेक्ट हो जाएगा तो कुश्चन और देखते हैं दोस्तो इसी टैप पर आकून का आंसर देना जल् अब यह यहां घैंक्त को क्या लिखा जा रहा है कि तीव ऐले कि अगश्षर दो कि क्दोखे deg कर दो आपको नहींस को यह वहितन को नாल यह यह थे शीकुट वह साम कम है चैप्टर पो तीन आठेक साथ वांच नौ लेखा लिखा लागा तो लेशन को क्या लिखा लेंगा तो टीन कि सी कौनसी नंबर्पर न तीन पर सई है सद्व मुझ दोस्तों कौन सी पर हो जाएगा पर बिल्कुल सही एक कौन से पर हो जागा एक पर पी कौन से पर हो जागा जोस्तो रेकर लेकर यहां तक तो हमारा प्लस लगा दें तो क्या हो जाए यह तो यही तो लिखा गया है सब्सक्राइब सब्सक्राइब इसको कैसे एड़ किया जियो और थीन होते हैं जिरो प्लस थीन वराग जिसको का से लिए तो अब इसका लेशन का आधा ज़ो इसे पताएं क्या होगा अपनी-पनी कॉफी में अपना नहीं होगा अब नहीं बनाते हैं अपना च्यक्राइब पहले इस पर का से लिख रहे हैं यह वाला भी आइस पर पंदर है हैं कितने पर चौद है यह रिख लिए अब इनको जोड़ जोड़ यह कितना हुजा दोस्तों तीन और यह पांच है तो सीधा पांच यह दस अब दोस्तों एक चीज हो रहा है यह पर लेख लेखना क्या है सिंगल डिजट लिख लिख दस को ही ज़ह लेखेंगे दोस्तों एक चैने क्हां यह रहरा एक यह एक एस जर्याए पर और और पर दोस्तों कितना हुजा यह चैनी चैना पर कितना तो यह वारा आप देखें आपकर यह यह आपकर आपके जरूर किया होगा तो यह चीजी तो आपको समझती है इस प्रकार से यह वारा आपकर हो जाएगा 351165 पर दोस्तों तो अब इससे ज्यादा नहीं पूछेगा और अब देखते हैं जैसे कि कि यूमें को किसी कोड़ वासा में दूश्तों क्या लिखा जा रहा है कि जे डब्लू को कि वो कि सी कि यह रिखा जा रहा है और दो तो उसी कूड़ वासा में कि बूमें को क्या लिखा जाएगा कि वो में को क्या रिखा जाएगा कि दोस्तों यह आपको बताना है अब एक चीश्ट देखें इस प्रकार से भी दूस्तों अभी तो हमने अलफाबेक को नमर में चीज़ दिया था अब यहां पर एलफाबेक में ड्कोड किया एए तो अब मत्व आंपको से लिख़ें को क्या रहिए कि आपको एड़ान तो इंक पर यह दोस्तों दस और यह कितने पर आता है तो कितने पर हो जागा आपका थेज़ा वह कितने पर हो जागा दोस्तों 15 है अब आठ से दस पर गए यानि हमको पता चला कि दो इसमें चुड़ा है कितने पर है 13 से कांगणे हों तो 15 यानि कि दो इसमें चुड़ा है है और एक से तीन पर दो और यहां पर केतने जूड़े हैं तो इस सब में कितना-कितना एड हो रहा है यानं कि दोस्तों देखें तो इसमें हमारा कोशन हो जाया यानि तो जोड़ेंगे दोस्तों क्या हो जाए हमारा 23 में तो जोड़ेंगे तो 25 हो जाए हो यानि कि 15 में जोड़ेंगे 17 13 में जोड़ेंगे 15 इंकी नमबर तो नमबर तो पता चले अगों की उर्फ करसका से आप इसको स्वल्व कर सकते हैं तो यह आप के दूसरे तो वीडियो जादा बड़ी हो रही है चोटी चोटी वीडियो यह आपको प्रोवाइट कराएंगे जिससे कि आप आसानी से दोस्तों देख सकें और आपको जादा जोड़ भी ना पड़े जब हमको जरूलत होगी दोस्तों जब बड़ी वीडियो करा देंगे आपको तो स्यार अपने सबी दोस्तों में स्यार करें थैंक्यू और लब भी जाते हैं